केलाश मेगवाल मेरे साथ हैं और राजिस्तान में मेगवाल वर्सिस मेगवाल की लड़ाई जो की छेडी है इन्होंने एक बड़े आरोप लगाए हैं कानून मंत्री पर आपने अर्दुराम मेगवाल पर एक बड़ी प्रेस कॉन्फिरंस भी की है तो किस तरीके के आरोप ल लेकिन अर्जुराम एकवाल यूजी के लिए आपने कहा है कि उन्होंने जो आदेविट दिया था 2014 2019 के चुनाओं में वह गलत था उसमें केसों कभी जिकर किया गया था लेकिन उन नहीं जो लिकके दिया अब लिखूंगा क्या मांगेंगे उनसे मांग करूंगा कि यह जूटे एफिडेविट दिये हैं इसलिए इनकी लोगसभा की सदस्यता खतम की जाए और इनके उपर फोसदारी मुकत्मा लागू किया जाए एक आपने आरोप लगाएं कि भाजपा में जो कई नेता है वह बाहर से आए है यानि कि आया ते नेता आपने बोला आया ते नेता शब्द बोला है कौन कौन से नेता हैं यह चूशी यह कॉंग्रेस यह एनसे का अक्टिविस्ट था फिर इसके बाद यह अपने कॉलेज में पाद्यक्स भी मणा अद्यक्स भी मना और भार्ती जन्ता पार्टि के उम्मीदवार को और हरा करके और ये उप्रदाम भी बना और पर हिदोर आगया सुबधा की रानिती से वह मौलिक जो है न तो रस्स का न जंसंग का है और यह राजएंद नरा ठोड इसकी रानिती जन सब्सक्राइब करना चाहिए कि मैंने यह सब्सक्राइब की सरकार बचाई थी मैं सच्राइब करके और विधायकों का दल बदल करवा के करना राजनिती नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए, यह मेरा स्टेट्प्रेंट आया, उस समय जो है, सारी स्थित्या बदल गए, उनकी खलबली मत गई, मैंने इसमे लिखा है, अब चुनाओ आ रहे हैं, तो क्या लगता है, किस तरीके का महौल रहेगा, क्योंकि आप कॉंग्रेस और त्यारी जो कर रही है, लेकिन घुटबाजी की बात आपने कि ए, बीजेपी में घुटबाजी सबसे ज़्यादा आया है, तो उसको नुक्सान होगा, फाइदा होगा, गुटबाजी से नुक्सान ही होता है, इसी घुटी राजिती के आदमें निशकासित करवा दिया इन्होंने मैंने जो जवाब दिया है इस जवाब के आधार पर मुझे निश्काशित किया है यह सही क्या है अब तो आपको कर दिया निश्काशित अब क्या प्लान है आगे किस तरीके चुनामिक अगे शुब चिंतकों से बैठ के बात करेंगे एक मेरा आखरी सवाल है कि अपके साब जी ते इनौने साफ तोर पर जो है बड़े आरोप लगाए है अड़ जो नहीं कि यह कह दिया है कि उनकी शिकायत उन्होंने परद्धानमंतरी को की और कौन सी पार्टी से जो आगे चुनाओ लड़ा जाएगा उसके बारे में आगे विचार किया जाएगा मेरे से होगी शक्ति सिंग के साथ वजारिया टीवी ना